Hello friends, welcome to Knowledge Mall. आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे बिहार एसआई के लिए एमसीक्यू टेस्ट, वो भी 100 क्वेश्चंस का। तो ये आज संडे स्पेशल है, तो चलिए लगाते हैं टेस्ट। पहला क्वेश्चन दिया गया है कि केंद्र सरकार ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत का पहला अंडर वाटर म्यूजियम स्थापित किया है? नई दिल्ली, गुजरात, गोवा या फिर पुडुचेरी? तो इसका आंसर हो जाएगा पुडुचेरी, ऑप्शन नंबर डी। कि केंद्र सरकार ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत का पहला अंडर वाटर म्यूजियम स्थापित किया है? तो पुडुचेरी। अगला है क्वेश्चन कि मिस वर्ल्ड 2018 का खिताब निम्नलिखित में से किसने जीता? तो इसका आंसर हो जाएगा Vanessa Ponce de Leon, option number C. कि मिस वर्ल्ड 2018 का खिताब निम्नलिखित में से किसने जीता? तो वेनेसा पोन्स डी लियोन। अगला है क्वेश्चन कि राज्य प्रशासन की सबसे छोटी इकाई है? तो आंसर हो जाएगा इसका ग्राम पंचायत, ऑप्शन नंबर ए। राज्य प्रशासन की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो ग्राम पंचायत। नेक्स्ट है कि जहांगीर ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी? आंसर हो जाएगा इसका फारसी, ऑप्शन नंबर सी। कि जहांगीर ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी? तो आंसर हो जाएगा फारसी। अगला है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? मीन्स कि इसमें तीन ऑप्शन है जो कि सही लगे हुए हैं और बाकी के एक ऑप्शन जो है गलत है, तो गलत ऑप्शन आपको चुनना है। तो आंसर हो जाएगा इसका सी, वल्लभाचार्य यहाँ पे दिया गया है द्वैत, द्वैताद्वैतवाद, जबकि इसका सही आंसर हो जाएगा शुद्धता द्वैतवाद। अगला है क्वेश्चन कि हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार सबसे अधिक बाघों की संख्या निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो आंसर हो जाएगा इसका Madhya Pradesh, option number B. कि हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार सबसे अधिक बाघों की संख्या कौन से राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में। अगला है क्वेश्चन कि अगस्त 2019 में घोषित छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस गुजराती फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार दिया गया? तो आंसर हो जाएगा हेल्लारो, ऑप्शन नंबर सी। कि अगस्त 2019 में घोषित छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में कौन से गुजराती फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार दिया गया? तो आंसर हो जाएगा हेल्लारो। नेक्स्ट है कि हैमलेट कप किस खेल से संबंधित है?
तो आंसर हो जाएगा इसका tennis, option number C. Hamlet cup किससे संबंधित है? तो टेनिस से। अगला है क्वेश्चन कि ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को जो उपाधि दी थी जिसे उन्होंने असहयोग आंदोलन में वापस कर दिया था वह थी, मीन्स कि वह कौन सी उपाधि थी जिसे कि उन्होंने असहयोग आंदोलन में वापस कर दिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा केसरे हिंद, ऑप्शन नंबर बी। अगला है क्वेश्चन कि महात्मा गांधी के राजनीतिक जीवन की निम्न घटना का सही कलाक्रम बताइए। मीन्स कि यहाँ पे जो दिया गया है चंपारण, खेड़ा, अहमदाबाद मिल हड़ताल और सहयोग आंदोलन, तो ये क्रमवार से आपको बस इसमें सजा के बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एक, दो, तीन और चार। ये बिल्कुल क्रम में ही लिखा हुआ है कि पहले चंपारण, फिर खेड़ा, फिर हो जाएगा अहमदाबाद मिल हड़ताल और फिर असहयोग आंदोलन। अगला है क्वेश्चन कि भारत का सबसे पश्चिमी राज्य जो कि कर्क रेखा पर है, तो इसका आंसर हो जाएगा गुजरात, ऑप्शन नंबर डी, कि भारत का सबसे पश्चिमी राज्य जो कि कर्क रेखा पर है, तो आंसर हो जाएगा गुजरात। अगला है क्वेश्चन कि धमाल लोक नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो आंसर हो जाएगा इसका हरियाणा, ऑप्शन नंबर सी, कि धमाल लोक नृत्य का संबंध किस राज्य से है, तो आंसर हो जाएगा हरियाणा। अगला है क्वेश्चन कि पेप्सिन एंजाइम पाया जाता है कहाँ? अग्नाशय, आंत, लार या फिर अमाशयिक रस में, यानी कि अमाशय आप उसे कह सकते हैं। तो पेप्सिन एंजाइम पाया जाता है कहाँ? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अमाशयिक रस में। अगला है क्वेश्चन कि मालदीव का वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो आंसर हो जाएगा इसका Ibrahim Mohamed Solih, option number B, कि मालदीव का वर्तमान में राष्ट्रपति है इब्राहिम मोहम्मद साहिल। अगला है क्वेश्चन कि बिहार का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा इसका शेखपुरा, ऑप्शन नंबर सी, कि बिहार का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, तो आंसर हो जाएगा शेखपुरा। अगला है क्वेश्चन कि निम्न भारतीय प्रधानमंत्रियों में से किसने एक बार भी संसद का सामना नहीं किया?
तो आंसर हो जाएगा Chaudhary Charan Singh, option number D. कि कौन से भारतीय प्रधानमंत्री ने एक बार भी संसद का सामना नहीं किया? तो आंसर हो जाएगा चौधरी चरण सिंह। अगला है क्वेश्चन कि अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत भारत का राष्ट्रपति किसकी सलाह से आपातकाल की घोषणा कर सकता है? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, केंद्रीय मंत्री परिषद। कि अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत भारत का राष्ट्रपति किसकी सलाह से आपातकाल की घोषणा कर सकता है? तो केंद्रीय मंत्री परिषद। अगला है क्वेश्चन कि संसद में शून्य काल क्या है? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, प्रातः एवं अपराह्न सत्रों का मध्यांतर, यानी कि उनके बीच का समय। अगला है क्वेश्चन कि वर्तमान लोकसभा है मीन्स कि कैवीं, सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं या फिर बीसवीं? तो इसका आंसर हो जाएगा सत्रहवीं, ऑप्शन नंबर ए, कि वर्तमान लोकसभा जो है वो सत्रहवीं लोकसभा है। नेक्स्ट है, किस देश ने हाल ही में विश्व में सबसे पहले फाइव जी नेटवर्क की शुरुआत की? आंसर हो जाएगा इसका दक्षिण कोरिया, ऑप्शन नंबर डी। कि कौन से देश ने हाल ही में विश्व में सबसे पहले फाइव जी नेटवर्क की शुरुआत की? तो आंसर हो जाएगा दक्षिण कोरिया। अगला है क्वेश्चन कि 10 जनवरी 2019 को निम्नलिखित में से कौन सा दिवस मनाया गया? तो आंसर हो जाएगा इसका विश्व हिंदी दिवस, ऑप्शन नंबर ए, कि 10 जनवरी 2019 को विश्व हिंदी दिवस मनाया गया। और अगर भारत में बात की जाए हिंदी दिवस की तो आंसर हो जाएगा 14 सितंबर। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि नीति आयोग कैसा निकाय है? तो आंसर हो जाएगा इसका गैर संवैधानिक निकाय, option number D, sorry B, कि नीति आयोग कैसा निकाय है? तो गैर संवैधानिक निकाय है। इसका मतलब यह है कि संविधान में इसका कोई वर्णन नहीं है। अगला है क्वेश्चन कि 2011 की जनगणना के आंकड़े के अनुसार 2001 से 2011 मीन्स 2011 की जो जनगणना हुई अवधि में भारत में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर कितनी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 17.64, ये दशकीय वृद्धि है। फिर से देख लीजिए कि 2011 का जो जनगणना हुआ उसमें पूछा जाएगा आपसे कि दशकीय वृद्धि की दर कितनी रही, तो 17.64 रही। अगर आपको 64 नहीं भी दिया जाए ऑप्शन में तो लगभग आपका 17.7 दिया जा सकता है, लेकिन ऐसे आपका एग्जैक्ट आंसर 17.64 ही रहेगा।
अगला है क्वेश्चन कि मछली के लीवर ऑयल में डैश प्रचुर मात्रा में होता है, मीन्स कि कौन सा विटामिन, विटामिन डी, ए या ए और डी या फिर ई। तो आंसर हो जाएगा इसका option number C, vitamin A और विटामिन डी, ये दोनों ही मछली के लीवर ऑयल में प्रचुर मात्रा में होता है। अगला है क्वेश्चन कि सिली पॉइंट किस खेल से संबंधित है? तो आंसर हो जाएगा इसका बी, क्रिकेट। सिली पॉइंट किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से संबंधित है। अगला है ध्वनि प्रदूषण डैश में मापा जाता है। आंसर हो जाएगा इसका डेसिबल में, ऑप्शन नंबर ए, कि ध्वनि प्रदूषण को किसमें मापते हैं? तो डेसिबल में। अगला है क्वेश्चन कि भारत में पहले टेस्ट मैच का आयोजन किस भारतीय क्रिकेट मैदान पर किया जाया किया गया था? तो आंसर हो जाएगा इसका Bombay Gymkhana, option number B, कि भारत में पहले टेस्ट मैच का आयोजन जो है कौन से भारतीय क्रिकेट मैदान में किया गया था? तो बॉम्बे जिमखाना। अगला है द्रव्यमान और भार के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही है? कि द्रव्यमान एक अदिश राशि है और भार एक सदिश, द्रव्यमान एक सदिश राशि है, दोनों अदिश राशियां हैं या दोनों सदिश राशियां हैं? तो आंसर हो जाएगा इसका ए, कि द्रव्यमान जो है एक सदिश राशि है और भार जो है एक सदिश राशि है। ठीक है, द्रव्यमान हो जाएगा अदिश और भार हो जाएगा सदिश। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि निम्न में कौन सा अनुच्छेद मानव के दुर्व्यवहार एवं बाल श्रम पर प्रतिषेध से संबंधित है? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 23, कि अनुच्छेद 23 जो है मानव के दुर्व्यवहार एवं बाल श्रम प्रतिषेध से संबंधित है। अगला है रक्त का इनमें से कौन सा घटक ऑक्सीजन का परिवहन करता है? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, आरबीसी। रक्त में का जो है इनमें से कौन सा घटक जो है ऑक्सीजन का परिवहन करता है? तो आंसर हो जाएगा आरबीसी। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा बहुबीजी फल नहीं है? बहुबीजी फल का मतलब कि बहुत सारे बीज उसमें नहीं होते हैं। तो आंसर हो जाएगा इसका लीची, ऑप्शन नंबर ए। अगला है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा देश जी एट का सदस्य नहीं है?
तो आंसर हो जाएगा चीन, ऑप्शन नंबर डी, कि जी एट का सदस्य चीन नहीं है, बाकी इटली, कनाडा, जर्मनी ये सब जी एट के सदस्य हैं। अगला है क्वेश्चन कि एस्टर में डैश गंध होती है, मीन्स कैसी, तीखी, सड़ी मछली के समान या फल जैसा या फिर रासायनिक। तो इसका आंसर हो जाएगा फल जैसा, ऑप्शन नंबर सी, कि एस्टर में जो गंध होता है वो होता है फल के जैसा। निम्नलिखित में से किसने आईपीएल के इतिहास में 100 मैच जीतने वाले पहले कप्तान होने का गौरव हासिल किया? आंसर हो जाएगा इसका option number C, Mahendra Singh Dhoni. अगला है क्वेश्चन कि विटामिन के का मुख्य कार्य डैश से संबंधित है, मीन्स कि इनमें से कौन सा कार्य विटामिन के का है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खून के जमने से, जमने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शुक्र ग्रह का वायुमंडल किस अम्ल से बना है? इसका आंसर हो जाएगा सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन नंबर बी, कि शुक्र ग्रह का वायुमंडल जो है किस अम्ल से बना है? तो सल्फ्यूरिक अम्ल। अगला है क्वेश्चन कि राज्यसभा की सदस्यता पाने के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, 30 वर्ष। राज्यसभा की सदस्यता पाने के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? 30 वर्ष। हेलोटोसिस, ठीक है, हेलिटोसिस आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? तो आंसर हो जाएगा इसका सांस की दुर्गंध, ऑप्शन नंबर डी। अगला है क्वेश्चन कि बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी को क्या कहा जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्वाशियोरकर। बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी को क्या कहते हैं? क्वाशियोरकर। अगला है टैगोर पहाड़ी झारखंड के किस जिले में है? आंसर हो जाएगा इसका रांची। टैगोर पहाड़ी रांची। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि दो या अधिक पदार्थों की एक सजातीय मिश्रण को डैश कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा इसका विलयन, सॉल्यूशन। दो या अधिक पदार्थों का एक सजातीय मिश्रण को क्या कहेंगे? तो विलयन कहेंगे। नेक्स्ट है ड्यूटेरियम के द्रव्यमान संख्या कितनी है? आंसर हो जाएगा ए, यानी कि दो। अगला है क्वेश्चन कि खानवा का युद्ध किसके किसके बीच लड़ा गया था?
तो आंसर हो जाएगा इसका बाबर और राणा सांगा के बीच। कि खानवा का युद्ध किनके बीच लड़ा गया था? तो बाबर और राणा सांगा के बीच, ये 1527 में। अगला है क्वेश्चन, हवा से कांच में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणें किस प्रकार झुकेगी? मीन्स आपको बताना है कि अभिलंब से दूर या फिर आ, उसके लगभग 90 डिग्री पर या फिर अभिलंब की ओर। तो हवा से कांच में जा रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा अभिलंब की ओर, ऑप्शन नंबर सी, कि जब हवा से कांच में प्रवेश करेगी तो वो अभिलंब की ओर जाएगी। अगला है क्वेश्चन कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा Uttar Pradesh, option number C। अगला है कि भारतीय सुरक्षा कर्मियों को ले जाने वाली आरपीएफ के वाहन के काफिले पर आत्मघाती हमले पुलवामा की घटना किस तारीख को घटा था? आंसर हो जाएगा 14 फरवरी, ऑप्शन नंबर बी, कि भारतीय सुरक्षा कर्मियों को ले जाने वाली आरपीएफ के वाहन के काफिले पर आत्मघाती हमले पुलवामा की घटना किस तारीख को घटा था? तो आंसर हो जाएगा इसका 14 फरवरी, जो कि हम लोग शायद कभी भी नहीं भूल सकते। अगला है क्वेश्चन कि वर्ष 2018 में चमगादड़ से फैलने वाले निपा वायरस से कौन सा राज्य चर्चा में रहा? तो इसका आंसर हो जाएगा केरल, ऑप्शन नंबर सी, कि वर्ष 2018 में चमगादड़ से फैलने वाले निपा वायरस से कौन सा राज्य चर्चा में रहा था? तो आंसर हो जाएगा इसका केरल। नेक्स्ट है कि विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा का नाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, statue of unity, कि विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा का नाम क्या है? Statue of unity. और इसमें यह भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है ये किन की प्रतिमा है? तो इसका आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला है क्वेश्चन कि पिछड़े वर्गों का उत्थान इसका मुख्य कार्य था। आंसर हो जाएगा इसका Arya Samaj, option number B, कि आर्य समाज का जो है मुख्य कार्यक्रम क्या था? पिछड़े वर्गों का उत्थान। अगला है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह विश्व के कॉफी बंदरगाह के रूप में जाना जाता है? तो आंसर हो जाएगा इसका सैंटोस, ऑप्शन नंबर बी, कि निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह विश्व के कॉफी बंदरगाह के रूप में जाना जाता है? तो आंसर हो जाएगा सैंटोस। नेक्स्ट है कि ध्रुव तारा किस तारामंडल सदस्य का समूह है?
तो आंसर हो जाएगा इसका option number A, little bear तारा समूह। कि ध्रुव तारा कौन से तारामंडल का सदस्य का समूह है? तो लिटिल बियर तारा समूह। अगला है कि कश्मीर के राजा हरि सिंह ने अपनी रियासत सुरक्षित रखने के लिए विलय पत्र पर कब हस्ताक्षर कर भारत में शामिल कर दिया था? आंसर हो जाएगा इसका सी, 1947 में। नेक्स्ट है क्वेश्चन की जनसंख्या नियंत्रण, समाचार पत्र, शिक्षा, मूल्य नियंत्रण आदि निम्नलिखित में से किस सूची के अंतर्गत रखा गया है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या कोई नहीं? तो आंसर हो जाएगा इसका समवर्ती सूची, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि किस परमाणु के नाभिक में मौजूद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या को डैश के रूप में जाना जाता है? तो आंसर हो जाएगा द्रव्यमान संख्या, ऑप्शन नंबर सी। यानी कि किसी भी परमाणु के नाभिक में मौजूद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या को किस रूप में जाना जाता है? तो द्रव्यमान संख्या के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन की वायवीय श्वसन क्या है? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑक्सीजन की उपस्थिति में श्वसन, ऑप्शन नंबर ए की वायवीय श्वसन जो है क्या है? तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में श्वसन। अगला है क्वेश्चन, कोई पदार्थ जो अभिक्रिया में भाग लिए बिना अभिक्रिया की गति को बढ़ा देता है उसे क्या कहते हैं? मीन्स कि वो अभिक्रिया में भाग नहीं लेता है फिर भी जो है उसकी गति को वो बढ़ा देता है। तो आंसर हो जाएगा इसका उत्प्रेरक, ऑप्शन नंबर बी। अगला है क्वेश्चन कि सभी अम्ल धातुओं के साथ अभिक्रिया करके डैश गैस उत्पन्न करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन, ऑप्शन नंबर बी, कि सभी अम्ल धातुओं के साथ अभिक्रिया करके कौन सी गैस उत्पन्न करते हैं? तो हाइड्रोजन। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसे 2019 में मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया? तो आंसर हो जाएगा इसका Nanaji Deshmukh, option number D, कि 2019 में मरणोपरांत जो है भारत रत्न से किसे सम्मानित किया गया? तो नानाजी देशमुख। और एक और हैं, उन्हें भी सम्मानित किया गया, भूपेंद्र हजारिका, उन्हें भी मरणोपरांत ही जो है ये सम्मान दिया गया। अगला है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस तत्व की विद्युतीय ऋणात्मकता का सबसे अधिक है, यानी कि सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मकता वाला तत्व कौन सा है?
तो आंसर हो जाएगा इसका फ्लोरीन, ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि 15 अगस्त 2019 के स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कितने जवानों को कीर्ति चक्र से सम्मानित किया? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, दो जवानों को। अगला है क्वेश्चन कि हाल ही में किस व्यक्ति को एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर हो जाएगा के सिवान, ऑप्शन नंबर बी। कि हाल ही में किस व्यक्ति को एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर हो जाएगा के सिवान। नेक्स्ट है कि तीसरा सबसे बड़ा जनसंख्या वाला देश, पहला नहीं पूछा, यहाँ पे तीसरा पूछ दिया गया आपसे कि तीसरा सबसे बड़ा जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा इसका अमेरिका, ऑप्शन नंबर बी। पहले स्थान पे पूछा जाए तो आंसर हो जाएगा चीन, उसके बाद हो जाएगा भारत, तीसरे स्थान पर हो जाएगा क्या? अमेरिका, चौथे स्थान पर आप देख लीजिए इंडोनेशिया, इंडोनेशिया, उसके बाद फिर पांचवें स्थान पर हो जाएगा ब्राजील। तो चीन, भारत, अमेरिका, इंडोनेशिया और ब्राजील, इस तरीके से आप याद रख लें। अगला है क्वेश्चन कि वित्तीय वर्ष 2019-20 के लिए श्री सुशील मोदी ने बिहार के लिए अब तक कितने बार बजट पेश किया?
तो आंसर हो जाएगा इसका दस बार, ऑप्शन नंबर ए, कि वित्तीय वर्ष 19-20 के लिए श्री सुशील मोदी ने बिहार के लिए अब तक कितने बार बजट पेश किए हैं? तो आंसर हो जाएगा दस बार।
अगला है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने मधुमक्खी पालन को बढ़ावा देने के लिए मीठी क्रांति, मधुमक्खी पालन को बढ़ावा देने के लिए मीठी क्रांति की शुरुआत की है? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, झारखंड। अगला है क्वेश्चन कि रणजी ट्रॉफी 2018-19 का विजेता निम्नलिखित में से कौन सा टीम रहा? आंसर हो जाएगा Vidarbha, option number A. Ranji trophy 2018-19 का विजेता कौन सा टीम रहा? तो विदर्भ। अगला है भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान को निम्नलिखित में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आंसर हो जाएगा वीर चक्र, ऑप्शन नंबर बी। अगला है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग ट्रिपल एंटीजन द्वारा प्रतिरक्षित नहीं है? आंसर हो जाएगा टाइफाइड, ऑप्शन नंबर बी। बाकी जो ट्रिपल एंटीजन दिया जाता है वो काली खांसी, डिप्थीरिया और टिटनेस के लिए ही दिया जाता है। तो कौन सा नहीं है प्रतिरक्षित? तो टाइफाइड। अगला है भारत का प्रथम लोकपाल किसे नियुक्त किया गया?
आंसर हो जाएगा Pinaki Chandra Ghosh, option number C कि भारत का प्रथम लोकपाल किसे नियुक्त किया गया? तो पिनाकी चंद्र घोष को। अगला है क्वेश्चन कि सुर्खियों में रहे शारदा चिट फंड मामला का संबंध किस राज्य से है? आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल, ऑप्शन नंबर ए की सुर्खियों में रहे शारदा चिट फंड मामला का संबंध किस राज्य से है? तो पश्चिम बंगाल से। अगला है सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव द्वारा, सिराजुद्दौला जो है लॉर्ड क्लाइव के द्वारा पराजित हुआ था किसके युद्ध में? सॉरी यहाँ पे पराजित होगा, पराजित या फिर हारा, ये पराजित हुआ था कौन से युद्ध में? तो आंसर हो जाएगा इसका प्लासी के युद्ध में, ऑप्शन नंबर सी। और हाँ, जितने भी क्वेश्चन है आपको हर दिन का जितना भी सेट होता है, प्रत्येक क्वेश्चन की pdf आपको बिल्कुल फ्री में हमारे साइट पे मिल जाएगी, वहां से जाके आप डाउनलोड करके रख सकते हैं ताकि कभी भी आप उसका सेट लगाकर उसकी प्रैक्टिस को कर सकते हैं। साइट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। अगला है क्वेश्चन कि लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा इसका गाजीपुर, ऑप्शन नंबर ए कि लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ स्थित है? तो गाजीपुर में। अगला है संविधान के, के निम्नलिखित संशोधनों में से किसके अंतर्गत भारत में महिलाओं के लिए ग्राम पंचायत में 33% स्थान जो है आरक्षित किया गया है? कि ग्राम पंचायत के मामलों में महिलाओं के लिए 33% सीट तो रहेंगे ही रहेंगे, ये आरक्षित किया गया है कौन से संविधान संशोधन के अंतर्गत? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, 73वें संविधान संशोधन के अंतर्गत। अगला है क्वेश्चन कि भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने संबंधी प्रस्ताव प्रस्तावित किया जा सकता है कहाँ? लोक, केवल लोकसभा में, केवल राज्यसभा में, संसद के किसी भी सदन में या फिर संसद की संयुक्त बैठक से? आंसर हो जाएगा इसका केवल राज्यसभा में, ऑप्शन नंबर बी कि भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने के लिए मतलब कि कहाँ पे इसका प्रस्ताव प्रस्तावित किया जाता है, तो केवल राज्यसभा में। अगला है क्वेश्चन के निम्नलिखित में से किस युग्म में सही नहीं सुमेलित है, यानी कि कौन सा जोड़ा जो दिया गया है यहाँ पे युग्म होगा, कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है? तो आंसर हो जाएगा इसका option number C, vitamin A वर्णांधता, ये सही नहीं है बल्कि ये गलत है। यहाँ पे थायमिन जो है बेरी बेरी ये सही है, एस्कॉर्बिक एसिड से स्कर्वी, विटामिन के रक्त का जमना, तो विटामिन ए से यहाँ पे रतौंधी होना चाहिए था। अगला है क्वेश्चन कि बिहार में रेल परिवहन की शुरुआत कब से प्रारंभ हुई?
आंसर हो जाएगा 1860, ऑप्शन नंबर ए। कि बिहार में रेल परिवहन की शुरुआत कब हुई? तो 1860 में। अगला है जल का हिमांक बिंदु कितना होता है? ये फॉरेनहाइट में दिया गया है, तो आपको बताना है कि हिमांक बिंदु कितना होता है इसका। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 32 डिग्री फॉरेनहाइट। अगला है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन मुद्रास्फीति में सर्वाधिक लाभ पाता है? आंसर हो जाएगा इसका ऋणी, ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि पुरानी किताबों का कागज भूरा किस कारण हो जाता है? अत्यधिक उपयोग से, संवातन की कमी से, धूल जम जाने से या सेलुलोज के ऑक्सीकरण से? तो आंसर हो जाएगा इसका सेलुलोज के ऑक्सीकरण से पुरानी किताबों का कागज जो है भूरा या पीला कह सकते हैं कि उसी के कारण हो जाता है। अगला है क्वेश्चन कि आयोडीन और पोटेशियम क्लोराइड के मिश्रण से आयोडीन को अलग किया जा सकता है, कौन सी विधि के द्वारा? अवसादन द्वारा, फिल्ट्रेशन द्वारा, ऊर्ध्वपातन द्वारा या फिर आसवन के द्वारा? तो आंसर हो जाएगा इसका ऊर्ध्वपातन के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। कि आयोडीन और पोटेशियम क्लोराइड के मिश्रण से अगर आयोडीन को अलग करना है तो हम ऊर्ध्वपातन द्वारा कर सकते हैं। नेक्स्ट है अमृत बाजार पत्रिका के संपादन संपादक कौन थे? अमृत बाजार पत्रिका, आंसर हो जाएगा इसका Motilal Ghosh, option number A. अगला है क्वेश्चन, कहता है कि एक्सरे किरण, एक्स किरण जो है किस प्रकार की तरंग है? आंसर हो जाएगा इसका विद्युत चुंबकीय तरंग, ऑप्शन नंबर सी। एक्स किरण जो है किस प्रकार की तरंग है? तो विद्युत चुंबकीय तरंग। नेक्स्ट है कि एमआरआई मशीन में निम्न में से किसका प्रयोग होता है? आंसर हो जाएगा चुंबकीय तरंग का, ऑप्शन नंबर डी। कि एमआरआई मशीन में जो है किसका प्रयोग होता है? तो चुंबकीय तरंग का। अगला है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान प्रथम बार वंदे मातरम का व्यापक स्तर का प्रयोग किया गया? आंसर हो जाएगा स्वदेशी आंदोलन, ऑप्शन नंबर ए। अगला है सात निश्चय योजना का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से है? आंसर हो जाएगा बिहार। सात निश्चय योजना का संबंध किस राज्य से? तो बिहार से। अगला है क्वेश्चन कि गौतम बुद्ध ने कहा धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र का उपदेश दिया?
आंसर हो जाएगा सारनाथ, ऑप्शन नंबर डी, कि गौतम बुद्ध ने कहाँ पे धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र का उपदेश दिया? तो सारनाथ में दिया। नेक्स्ट है, प्रति व्यक्ति आय के मापदंड के अनुसार का कौन सा जिला सबसे गरीब है? बिहार का। यहाँ पे नोट कर लीजिएगा कि बिहार का कौन सा जिला सबसे गरीब है। आंसर हो जाएगा इसका शिवहर, ऑप्शन नंबर सी, की प्रति व्यक्ति आय के मापदंड के अनुसार बिहार का कौन सा जिला सबसे गरीब है? तो आंसर हो जाएगा शिवहर। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति को आदेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है? आंसर हो जाएगा इसका अनुच्छेद 123, ऑप्शन नंबर डी, कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति को आदेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है? तो आंसर हो जाएगा इसका 123। नेक्स्ट है, स्वामी सहजानंद सरस्वती ने एक पत्रिका का प्रकाशन किया था जिसका नाम क्या था? आंसर हो जाएगा हुंकार, ऑप्शन नंबर ए। अगला है कि किस देश ने गूगल, अमेजॉन, फेसबुक और एप्पल कंपनियां पर, यानी कि इसे हम लोग कहते हैं गाफा, जी से गूगल, ए से अमेजॉन, एफ से फेसबुक, ए से एप्पल, की टैक्स लगाया गया है, यानी कि गाफा टैक्स लगाया गया है। तो आंसर हो जाएगा फ्रांस के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी, कि किस देश ने गाफा टैक्स लगाया, आंसर हो जाएगा फ्रांस। अगला है, निम्नलिखित में से भारत के संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है कौन सा? धर्मनिरपेक्ष का मतलब मीन्स क्या है कि भारत में अनेक धर्म है, भारतीयों को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है, धर्म अनुपालन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है, या फिर भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा कि भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है क्वेश्चन की प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, ठीक है, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व शब्द किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आंसर हो जाएगा इसका France, option number C. Next है कि इनमें से किस राज्य में ई सिगरेट या फिर वेप्स प्रतिबंधित है, यानी कि उस पर बैन कर दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा इसका सभी राज्य में, बिहार, महाराष्ट्र, पंजाब, इन सभी राज्य में इसे प्रतिबंधित कर दिया गया है। और भारत में लगभग 12 राज्य जो है, 12 राज्यों ने इसे प्रतिबंधित किया है। अगला है कि नूर सुल्तान किस देश की नई राजधानी है? अफगानिस्तान, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान या कोई नहीं? तो आंसर हो जाएगा इसका कजाकिस्तान, ऑप्शन नंबर बी, कि नूर सुल्तान जो है कजाकिस्तान की नई राजधानी है। नेक्स्ट है कि रेलवे द्वारा चलाया गया ऑपरेशन थ्रस्ट का संबंध किससे है?
तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, नकली बोतल बंद पानी की बिक्री पर रोक के लिए। अगला है क्वेश्चन कि बिहार उच्च न्यायालय का स्थापना कब हुआ? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी 1916 में। अगला है क्वेश्चन कि महिला फुटबॉल विश्व कप 2019 का आठवां संस्करण किस देश ने जीता? आंसर हो जाएगा इसका अमेरिका, ऑप्शन नंबर सी की महिला फुटबॉल विश्व कप 2019 का आठवां संस्करण कौन से देश ने जीता? तो अमेरिका ने। अगला है कि ईसीजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है?
तो आंसर हो जाएगा इसका हृदय, ऑप्शन नंबर ए। ईसीजी का संबंध हृदय से होगा और अगर ईईजी पूछा जाएगा तो आंसर हो जाएगा उसका मस्तिष्क। अगला है क्वेश्चन कि विश्व स्तर के प्रोग्राम ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का संबंध किससे है? ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, मानव जीन और उनके अनुक्रमों की पहचान और मानचित्रण से। अगला है क्वेश्चन कि पटना में प्रकाशित होने वाला प्रथम अंग्रेजी अखबार कौन सा था? तो आंसर हो जाएगा इसका the Bihar Herald, option number B कि पटना में प्रकाशित होने वाला प्रथम अंग्रेजी अखबार कौन सा था? तो आंसर हो जाएगा द बिहार हेराल्ड. नेक्स्ट है क्वेश्चन कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? आंसर हो जाएगा इसका Badruddin Tyabji, option number D कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो बदरुद्दीन तैयबजी थे। तो I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा एंड अगर और भी इसी तरह की वीडियो आपको देखनी है तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो प्लीज सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें और अगर अच्छा लगा तो इसे दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। धन्यवाद।